Delhi University Bachelor of Education 2021 DU B.Ed 2021 के एप्लीकेशन फॉर्म्स आ गए हैं। फॉर्म फिलिंग शुरू हो गया है। I don't want any of my student to make a single mistake और any mistake while filling the form. Form fill करने का एक एक प्रोसीजर को मैं डिटेल में कवर किया हूं, कहां पर क्या लगाना है, कैसे चीजों को सेल्फ अटेस्ट करना है, उन बातों को हम देखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप Delhi Bytes चैनल पर गए होंगे, प्लेलिस्ट में वहां पर जो DU B.Ed 2021 वाला प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट को आप जरूर देख लेना फॉर्म फिल करने से पहले। वहां पर DU B.Ed के रिगार्डिंग बहुत बेसिक, बहुत ही बुनियादी बातें, सब कुछ बहुत ही डाइवर्स तरीके से मैंने समझाने और कवर करने की कोशिश की है। अगर आप इस प्लेलिस्ट को नहीं देखोगे तो फॉर्म फिल करने में बिल्कुल आपसे कोई ना तो कोई मिस्टेक हो सकता है। इस प्लेलिस्ट में मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के रिगार्डिंग भी डिटेल में डिस्कस कर रखा है और वहां पर आप देखोगे कि अलग-अलग प्रिपरेशन स्ट्रेटेजीज वाले वीडियो हैं, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी 1, 2, 3, इन सब में कैसे इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना, इन बातों को भी मैंने समझाया है। लास्ट ईयर जो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स थे, उन क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के साथ मैंने कुछ मीटिंग्स कंडक्ट किए थे, उन मीटिंग्स के अकॉर्डिंग भी आप वहां पर देख सकते हो, सो that वो क्या सोचते हैं, क्या प्रिपरेशन का स्ट्रेटेजी रखना चाहिए, इन बातों को आप देख सको और समझ सको। कल ही मैंने एक वीडियो लेक्चर भी अपलोड किया था, confusion regarding 200 marks, BCom, arts, other queries, age limit, books and to refer. ये सारे क्वेरीज मैंने इसलिए कवर किए थे क्योंकि फॉर्म फिल करने से पहले 24 घंटे पहले आपको ये सभी बातें, डाउट एकदम बहुत ही क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए और फॉर्म फिल करते समय कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। पिछले 3 साल से मैं इसको करवा रहा हूँ एडमिशन के सब कुछ रिलेटेड, तो मैं अक्सर देखता हूँ बच्चे फॉर्म फिल कर लेते हैं, इनफैक्ट जब एग्जाम शुरू हो जाता है तब उनको अपने मिस्टेक्स का रियलाइजेशन होता है। तो प्लीज don't do that. ये वाला वीडियो लेक्चर भी आप देख लेना, कल इसे अपलोड किया गया है, ये भी आपको DU B.Ed 2021 वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और DU B.Ed के बेहतर प्रिपरेशन के लिए, जैसा कि आपको पता होगा, एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम पेपर आता है DU B.Ed का, और सभी किसी भी स्ट्रीम के आपको सबको वही एक कॉमन एंट्रेंस एग्जाम का पेपर देना होता है। और ये पेपर थोड़ा सा आप पाओगे कि साइंस स्ट्रीम वालों के तरफ ज्यादा झुका होता है, लेकिन ऑफ कोर्स कट ऑफ अलग-अलग होता है। साइंस वालों के कट ऑफ ज्यादा होते हैं, सोशल साइंस, लैंग्वेज, इन लोगों के कट ऑफ थोड़ा कम होते हैं। तो ये क्वेश्चन जो साइंस के आते हैं ना, बेसिकली ये लोग क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ के एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, क्लास 6 टू 10 के एनसीईआरटी के बुक्स के बैक में जो भी एमसीक्यू के क्वेश्चंस दिए होते हैं, ये लोग वहां से भी क्वेश्चंस को ठीक-ठाक उठाते हैं। तो Delhi Bytes पर आप देखोगे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्लास इलेवेंथ करके एक प्लेलिस्ट होगा, इसमें रिमझिम मैम सभी बायोलॉजी के लेक्चर्स को कवर कर रही हैं। इसमें एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चंस है। ध्यान रहे ये वीडियो लेक्चर जब अपलोड होता है तभी आप लोग इन वीडियोस को देख लो, क्योंकि एग्जाम्पलर की सीरीज बहुत लंबी है और बहुत सारे इसमें वीडियोस आने वाले हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि एग्जाम आएगा एक ही दिन बैठेंगे सभी वीडियोस को देखेंगे और लर्न हो जाएगा, नहीं, वीडियोस हार्डली 15-20 मिनट के होंगे एग्जाम्पलर के। इन वीडियोस को आप देखते रहिए, एग्जाम में कौन से वीडियो से कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आएगा ये आपको नहीं पता है।
एग्जाम्पलर सीरीज आप ठीक से प्रिपेयर करते रहो, बिल्कुल आपको एग्जाम में एक्स्ट्रा बूस्ट मिलेगा। तो अभी बायोलॉजी कवर हो रहा है, कुछ दिन में केमिस्ट्री के भी एग्जाम्पलर के सभी क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। क्लास इलेवन ट्वेल्थ का हायर लेवल का हम प्रिपेयर करवा दे रहे हैं, लोअर लेवल के भी वीडियोस में कोशिश करूंगा कि आ जाएं, आ जाती है तो so far so good, otherwise lower level का आप लोग खुद भी चीजों को प्रिपेयर कर सकते हैं। और दिल्ली यूनिवर्सिटी और तमाम सभी अपडेट्स के लिए आप मेरे से Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप Instagram पर सर्च करिए। और Delhi Bytes के बहुत से करियर रिलेटेड वेबिनार्स, जहां पर टीचर एजुकेशन के विभिन्न डायमेंशंस को मैं कवर करता हूं, उन वेबिनार्स के अपडेट्स, लेक्चर्स को देखने के लिए आप यूट्यूब पर अभिलाष सिंह सर्च करो, वहां पर आपको educational webinars, motivational talks, interviews, career opportunities, non fiction book reviews etcetera time to time देखने के लिए मिलेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, या फिर कमेंट सेक्शन में भी मैं नीचे उसे पिन कर दूंगा। ओके, तो फॉर्म फिलिंग शुरू करते हैं। DU B.Ed 2021 का फॉर्म फिल करने के लिए या तो आप गूगल पर du.ac.in search कर लो, या फिर अपने क्रोम के एड्रेस ब्राउजर में आप du.ac.in type करिए, तो वहां पर आपको कुछ ऐसा सा पेज आएगा। तो यहाँ पर आपको एडमिशन 2021 पर क्लिक करना है। हो सकता है कल को बाद के बाद या कुछ दिन बाद ये लोगो कुछ डिफरेंट सा हो जाए, फिर भी आप एडमिशन 2021 पर क्लिक करना। ध्यान रहे, DU B.Ed का फॉर्म फिल करने के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन पर क्लिक करना है। दो बीएड पोस्ट ग्रेजुएट में नहीं आता है, ठीक है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन DU B.Ed का फॉर्म भरने के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन पर क्लिक करना है। पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन 2021, इसमें आप क्लिक करेंगे तो एक बार हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है। फॉर्म फिलिंग डेट स्टार्ट हो रहा है 26 जुलाई से, क्लोज हो रहा है 21 अगस्त को, प्रोबेबली एक्सटेंड होगा तो अच्छी बात है, फिलहाल यही डेट्स हैं। एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, यहाँ पर आप अपना कोर्स सेलेक्ट कर लो, हमको बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड का फॉर्म भरना है। यहाँ पर वही बातें दी हुई हैं कि 50% आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए, बाकी के जो और टर्म्स कंडीशन है उसके लिए कह रहा है कि आप प्रोस्पेक्टस को रेफर करिए। तो कुछ ऐसा सा होम पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर आना है। न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ से हम सभी डिटेल्स को फिल करेंगे और फिर यहाँ पर आपका लॉगिन डिटेल आ जाएगा, फोन नंबर वगैरह फिल करना है, तो एक एक करके मैं डिटेल्स को फिल करता हूँ। ओके, तो डिटेल्स को फिल करते हैं। फर्स्ट नेम में मैंने डाला है Delhi, middle name Bytes, Delhi Bytes. Okay, date of birth आप वो फिल करेंगे ऑफ कोर्स जो आपका है, मैंने ये उस हिसाब से फिल किया सो that ये फॉर्म जो मैं डमी फॉर्म फिल कर रहा हूँ ये फिल हो जाए। सिंस और जेंडर मैंने फीमेल सेलेक्ट कर रखा है क्योंकि Delhi Bytes has been working towards promotion of female education, जिनके लिए अलग से वेबिनार्स भी कंडक्ट होता है, तो उसी के प्रमोशन में मैंने जेंडर फीमेल सेलेक्ट कर लिया है।
आप अपने हिसाब से अपना जेंडर सेलेक्ट कर सकते हो। Nationality Indian, state of domicile जहां भी आपका होम स्टेट हो, जहां पर आपका नेटिव प्लेस हो, आप वो सेलेक्ट करिए, या फिर जो भी आपका करंट एड्रेस हो, ये सब बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। स्टेट ऑफ डोमिसाइल आप वो डालो कि अगर आपसे यूनिवर्सिटी कह दे कल को डोमिसाइल सर्टिफिकेट लाने के लिए आपका जो परमानेंट एड्रेस हो वो आप फिल करिए। सी डब्ल्यू कैटेगरी किसी पे लागू होता आर्म फोर्सेज वगैरह, पैरामिलिट्री वगैरह, तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ नॉट एप्लीकेबल भरता हूँ। माइनॉरिटी कैटेगरी मैं यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल भरा हूँ, आप देख लो, अगर आप क्रिश्चियन या सिख हो तो आप अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हो। पर्सन विद डिसेबिलिटीज में नॉट एप्लीकेबल, अगर कोई भी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है वो आप अपने हिसाब से फिल कर लो। यहाँ पर आपको ये भरना है कि यूनिवर्सिटी जहां से आप अपना लास्ट डिग्री कंप्लीट कर रहे हो, या तो ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर कोई और डिग्री आप ले रहे हो, तो वो यहाँ पर आपको फिल करना है। तो मैं यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली सेलेक्ट करूंगा। अगर आपका यूनिवर्सिटी इस लिस्ट में है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट कर देना, ठीक है। ये सारी चीजें बहुत ज्यादा मैटर नहीं करेंगी फॉर्म फिल करने में। वैसे मैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप देख लो आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी है। Delhi Bytes, फादर नेम में मैंने अभिलाष लिख दिया, मदर्स नेम मेरे को समझ में नहीं आ रहा था इसलिए मैंने अभिलाषा कर दिया है आगे। ओके, गार्जियन नेम भरना कंपलसरी नहीं है। Are you vaccinated, COVID nineteen vaccinated? Yes, both doses taken. Delhi Bytes has always been top on all these promotions. Okay, यहाँ पर मैंने ईमेल्स में भर दिया contact dot Delhi Bytes at the rate Gmail dot com. Delhi Bytes का ऑफिशियल कॉन्टैक्ट वो है, कुछ मैंने पासवर्ड लगा लिया है। Delhi Bytes का मेंबरशिप वाला जो नंबर है जिस पर स्टूडेंट्स कॉन्टैक्ट करते हैं Delhi Bytes की मेंबरशिप लेने के लिए, वो फोन नंबर मैंने यहाँ फिल कर दिया है। प्रोबेबली हो सकता है आगे ओटीपी वगैरह आए, ठीक है। I certified that the information provided by me in the form is true to best of my knowledge. Yes, of course. Please verify all the details are correct. This information will be used during entire admission process. No changes, modification will be allowed in any circumstances. Please be careful in filling up the required information in all aspects. Okay, यहाँ पर बेसिकली मैं दोबारा चेक कर लूंगा कि ठीक है मेरा नाम सही है, Delhi Bytes ठीक है, ओके, मेरा डेट ऑफ बर्थ ठीक है, ओके ठीक है, कैटेगरीज ठीक है, ओके फाइन, जेंडर सही है, okay, last university attendant attended ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं चेक कर लूंगा, सही है, ओके डन, रजिस्टर। ओके, तो जैसा कि मैंने बोला था ये लोग ओटीपी सेंड करेंगे, तो your account is created successfully, please enter the verification send to your registration details. तो मैंने जो ईमेल आईडी फिल किया था वहां से मैं देख लेता हूं और ओटीपी डाल देता हूं। तो four four eight five zero five OTP मुझे आया, मैं उसे फिल कर देता हूं, four four eight five zero five, okay, submit OTP. अब देखिए फॉर्म फिल हो गया है, अकाउंट वेरीफाई हो गया है ओटीपी डालने के बाद। वापस से एग्जैक्टली हम उसी होम पेज पर आ गए हैं जहां हम थे। अब हमको यहाँ लॉगिन करने के लिए क्या करना है, जो ईमेल आईडी हमने फिल किया था वो और जो पासवर्ड हमने क्रिएट किया है वो उसको हम यहाँ पर फिल करेंगे। ओके, तो डिटेल्स मैंने फिल कर लिया है, मैं लॉगिन करता हूँ।
और देखिए कुछ ऐसा सा फॉर्म हमारे आगे खुल गया, जो चीज़ें मैंने भरी थी, name Delhi Bytes, category unreserved, nationality Indian, जो भी एज वगैरह था मैंने भर दिया है, फादर नेम में मैंने अपना नाम डाल दिया है, मदर्स नेम मुझे कुछ सूझ नहीं रहा था मैंने अभिलाषा लिख दिया है। आप ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से भरेंगे। Delhi Bytes का मैंने जो यहाँ ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर है उसको डाल दिया है। अब यहाँ लिख रहा है योर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, यहाँ पर मैं अपलोड करूंगा, सिग्नेचर अपलोड करूंगा, फिर मैं आईडी प्रूफ अपलोड करूंगा। एक एक मैं आपको अपलोड करके शो करता हूँ एक एक। ओके, तो मैं डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करता हूँ। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो पासपोर्ट साइज फोटो है उसका साइज मैक्सिमम टू मैक्सिमम 50 KB होना चाहिए। आई थिंक इमेजेस वगैरह एडिट करने में आप अच्छे होंगे। तो यहाँ, यहाँ मैं फोटो में Delhi Bytes का लोगो लगा देता हूँ। तो स्टार्ट अपलोड, ये 50 KB तक का लोगो है, ये अपलोड हो गया। सिग्नेचर है, मैंने डमी सिग्नेचर एक अपना बना रखा है ऐसे ही अपलोड करने के लिए आप लोगों को। तो स्टार्ट अपलोड, देखिए सिग्नेचर अपलोड हो गया। अब यहाँ कह रहा है कि आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो, Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter identity card, passport, जो आपको अच्छा लगे। मेरे लिए पैन कार्ड मुझे इजी पड़ता है तो मैं सिंपली पैन कार्ड अपलोड कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पर मैं पैन कार्ड का फाइल इंक्लूड करूंगा। तो यहाँ पर Delhi Bytes का जो पैन कार्ड है उसको मैं अब अपलोड कर दूंगा। ये कह रहा है मेरे से कि जेपीजी फॉर्म में मेरे को डालना है, तो देखिए पैन कार्ड का फोटो मैंने जेपीजी फॉर्म में रखा है। ओके, तो मैंने पैन कार्ड सेलेक्ट कर लिया है, स्टार्ट अपलोड। तो Delhi Bytes का पैन कार्ड यहाँ पर अपलोड हो गया। और एक मैं टेंथ का सर्टिफिकेट अटैच कर देता हूँ। यहाँ से क्लास टेंथ का आपको सर्टिफिकेट अटैच करना है। स्टार्ट अपलोड, ये भी 100 से 500 केबी के बीच में होना होना चाहिए फाइल। देखिए इन सभी चीज़ों को मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर Delhi Bytes का ऑफिशियल एड्रेस अपलोड करूंगा और उसके बाद मुझे बैंक अकाउंट का डिटेल डालना होगा। इनकेस एडमिशन लेते समय मैंने कुछ फीस पेमेंट कर दिया, एडमिशन कैंसिल हो गया, कुछ इशू हो गया, तो रिफंड करने के लिए यहाँ पर जो भी आप अकाउंट डिटेल डालोगे उसी अकाउंट में आपका पैसा रिफंड आएगा। किसी भी विवादास्पद परिस्थिति के लिए ये डिटेल यहाँ पर आपसे फिल करवाया जाएगा। तो यहाँ पर मैं एड्रेस अपना फिल कर लेता हूँ। तो मैंने पैन कार्ड की डिटेल भर दिया है, क्लास टेंथ का यहाँ पर एक सर्टिफिकेट लगा दिया है। यहाँ पर लिख रहा है पोस्टल एड्रेस, मैंने Delhi Bytes का पोस्टल एड्रेस डाल दिया है। इन केस फॉर्म फिल करते समय कोई विवाद हो जाता है, भविष्य में किसी कारण से आपका एडमिशन कैंसिल हो जाता है, या फिर एडमिशन लेने के बाद कॉलेजेस कुछ कुछ इश्यूज आ जाते हैं, किसी कारणवश यूनिवर्सिटी को आपका पैसा रिफंड करना पड़ता है, तो यहाँ पर आप वही अकाउंट डिटेल डालोगे जिसमें आप अपना पैसा रिफंड करना चाहोगे। ठीक है, वैसे तो रिफंड होता नहीं है, मान लो कोई विवाद हो गया, एडमिशन आपने ले लिया, फी पेमेंट कर दिया, बाद में कुछ डॉक्यूमेंट्स गलत आए तो फी आपका रिफंड होगा, तो वो इसी अकाउंट में रिफंड होगा। जो डिटेल आप यहाँ पर भरेंगे तो उसी हिसाब से आप अपना भरना। Do you need a hostel? No, मुझे हॉस्टल नहीं चाहिए। अब ये सारी चीजें मैंने डाल के अपलोड कर दी। अब देखिए यहाँ पर सब कुछ शो कर रहा है जो मैंने फिल किया था, Delhi Bytes, unreserved category, logo, signature, और यहाँ पर जो आईडी प्रूफ वगैरह मैंने डाल रखा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो ये साइड में मुझे शो करेगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर फिल हैं, सिग्नेचर वैसे ही सब कुछ फिल है, बैंक अकाउंट डिटेल्स सब कुछ यहाँ पर फिल्ड है। और अब मैं करूंगा सबमिट माय प्रोफाइल।
ओके, कह रहा है I have uploaded passport size photograph and signature, done. I have uploaded myself attested ten certificate as date of birth proof, okay. I have uploaded myself attested photo ID proof, done. I have uploaded my caste certificate only for S C S T O B C W S, done. यहां पर एक चीज नोटिस करो, यहां पर लिखा हुआ I have uploaded my self attested ten certificate, my self attested. ध्यान रखें, वैसे तो डॉक्यूमेंट्स गैजेटेड ऑफिसर से, से साइन होना चाहिए, लेकिन अब क्या है कि आप सेल्फ अटेस्ट भी कर सकते हो। तो सेल्फ अटेस्ट कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, क्योंकि मैंने जो कुछ भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है वो सेल्फ अटेस्ट किया है। तो यहाँ पर एक बार आप देख लो सेल्फ अटेस्ट क्या है। देखो पैन कार्ड अपलोड करना मेरे लिए सिंपल पड़ता है, इसलिए मैंने पैन कार्ड किया। आप यहाँ पर अपना आधार भी रख सकते हो, आधार कार्ड रख के यहाँ पर देखो नीचे क्या करो, एक व्हाइट पेपर लो, उस पर आप अपना आधार कार्ड रखो और नीचे सिग्नेचर कर दो, तो उसका ऐसे आप फोटो ले लो, तो ये सेल्फ अटेस्ट हो गया एक तरह से। देख रहे हैं मैंने क्या किया, एक व्हाइट पेपर लिया है, उस पर अपना पैन कार्ड रखा है और साइन कर दिया है नीचे। पैन कार्ड पे नहीं साइन किया, I mean white paper पे नीचे साइन कर रखा है, उसके ऊपर पैन कार्ड रख के फोटो खींच लिया है। देखिए इसीलिए हल्का सा यहाँ पर उठा हुआ है ये। तो ये हो गया सेल्फ अटेस्ट हो गया। तो इसी तरह आप अपना पासपोर्ट रख सकते हो, या फिर अपना आधार रख सकते हो, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस रख सकते हो, जो आपको सिंपल पड़े। तो एक जगह यहाँ पर फॉर्म फिलिंग में लिखा था do you have a passport, तो मैंने लिख दिया था नो, दो मेरे पास पासपोर्ट है, क्योंकि देखिए फॉर्म्स में उतना ही भरिए जितना रिक्वायर्ड है, अननेसेसरी डिटेल्स भरेंगे तो और डिटेल मांगेगा तो आपको दिक्कत होगा। ओके, फिर बोल रहा फादर डिटेल, मदर्स नेम, मैंने अभिलाषा रखा था जैसा कि आपको पता हो, फादर्स एम्प्लॉयर कुछ भी कर लेते हो, अदर, चलो ठीक है मैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली कर लेता हूँ। ओके, स्टिल वो मेरे से बोल रहा है, चलो ठीक है मैं अदर कर लेता हूँ। Mother's name university of Delhi या फिर I would say none. Okay, तो यहाँ भी मैंने नन कर दिया है सो that वो मेरे को डिटेल फिल ना करवाए। बाकी का आ, अपना आप डिटेल फिल कर सकते हो, जैसे मान लीजिए आपके फादर जिस भी प्रोफेशन या ऑर्गेनाइजेशन में कितनी सैलरी वगैरह ये सब आप फिल कर सकते हो। मदर किस ऑर्गेनाइजेशन या कहाँ जहाँ काम कर रही, जो भी आपका डिटेल है वो फिल कर दो। आप अपने हिसाब से अपना फिल कर लो। मेरे को मैं चाह रहा हूँ कि मेरा फॉर्म जल्दी फिल हो तो मैं नन कर दे रहा हूँ सो that वो मेरे से पूछे ना, क्योंकि हो सकता है बहुत लोगों के पेरेंट्स अनएम्प्लॉयड हों तो वहां पर कुछ नहीं भरना है। आपके पेरेंट्स मान लो एम्प्लॉयड है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में काम करते हैं तो भरो क्या है, अदर्स कहीं और काम करते हैं तो फिल कर दो। कुछ नहीं करते हैं, हाउस वाइफ हैं आपकी मॉम या कुछ है तो आप नन कर दो। फादर है मान लो अनएम्प्लॉयड है तो नन कर दो, या फिर वहां पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में काम करते हैं तो फिल कर दो, अदर में कहीं और काम करते हैं तो वो आप फिल कर दो। मैंने नन कर दिया है। सेव, मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिए यहाँ सारा कुछ डिटेल शो कर रहा है, एम्प्लॉयमेंट ऑफ पेरेंट्स जो कुछ भी मैंने फिल किया है। फिर submit employment details of parents, yes I have uploaded all details best of my knowledge and correct, I confirm the above, yes, save my profile. यहाँ पर हो सकता है आप अपने पेरेंट्स का डिटेल पूछो तो एक दो चीजें, mother salary, father salary, father employment, ये सारी चीजें हो सकता है आपको एक्स्ट्रा डिटेल फिल करना हो। और ध्यान रखिएगा आपको सही चीज फिल करना है। यहाँ पर मैं एक डेमो फिल कर रहा हूँ इसलिए मैंने नन कर दिया है। जब आप फिल करोगे तो अगर आपके मदर फादर जॉब में है, खास करके गवर्नमेंट जॉब में है, तो आपको जरूर चीजों को, डिटेल्स को एग्जैक्टली सही फिल करना है। जैसे यहाँ पर देखिए mother's cadre, mother's staff type, mother designation, organisation, salary, ये सारी बातें जो कुछ दे रखा है आपको सब चीज फिल करना है। ओके, तो देखिए सारे डिटेल्स फिल हो गए। अब मेरे को एक पोर्टल असाइन्ड हो गया है वेबसाइट पर। यहाँ पर मेरा कुछ ऐसा सा पोर्टल है, contact dot Delhi bytes at the rate Gmail dot com, ये सारा चीजें हैं। जो मैंने फॉर्म फिल किया है वो यहाँ पर आ गया है। अब मेरे को बस क्या करना है, अप्लाई पर क्लिक करना है। आप देखेंगे ये बेसिक डिटेल्स सारे के सारे भरे हुए हैं पहले से ही। अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, सिंपल सा जाऊंगा, यहाँ पर जो कुछ भी मेरा टेंथ का मार्कशीट का डिटेल है, ग्रेजुएशन का जो कुछ भी रिक्वायरमेंट्स है, उन सारे डिटेल्स को मैं यहाँ पर फिल करूंगा। फिर मैं यहाँ पर सेव एप्लीकेशन करूंगा। तो ओके, आते हैं ऊपर का एक बार डिटेल देख लेते हैं। सब कुछ फिल्ड है, सब कुछ फिल्ड है। ओके, टेंथ और ट्वेल्थ का ये सारा डिग्री वगैरह मैं फिल कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने डिटेल्स फिल कर दिया। देखो टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन मैंने ऐसे ही सब डमी डाल रखा है। Science, central board of secondary education 2015 में मान लो पास आउट हुआ, मैक्सिमम मार्क्स का जो पेपर था 700, जो मार्क्स ऑब्टेन किया छह सौ, eighty five point seven पर, सेवन वन परसेंट। यहाँ पर जो भी आपकी क्वालिफाइंग डिग्री है आप अपने हिसाब से देख के फिल कर लो। मैं ऐसे ही डाल दिया हूँ बीए पास हिस्ट्री, मैं हिस्ट्री का टीचर हूँ इसलिए मैंने हिस्ट्री सेलेक्ट कर लिया है। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली 2019 600 में से मैंने 500 पाया, 83.33। रिजल्ट अवेटेड नो कर दोगे तो ये कॉलम गायब हो जाएगा। अगर रिजल्ट अवेटेड है, अपीयरिंग ईयर में है आप, तो नो कर देना। पीजी के बेसिस पर आप फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर आप उसी हिसाब से चीजों को भर सकते हैं। देखो यहाँ पर आपको बोले गए एमए बीए जो कुछ भी आप कर रहे हो, तो यहाँ पर रिजल्ट अवेटेड में आप यह लिख देना कि येस, तो ये आपको मार्क्स वाला कॉलम में हट जाएगा। मैं करके दिखा देता हूँ। देखो मार्क्स वाला कॉलम हट गया। अब मैं यहाँ नो, नो कर दे रहा हूँ, तो फिर अब मैं यहाँ लिख रहा हूँ कि 600 में मेरे को मिले मान लो 500 नंबर, तो ये हो गया 83.33। तो ये देखो आप फॉर्म फिल हो गया। बाकी का name of last college attended central institute of education. ध्यान रहे जो लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी के हैं उनको अपना यहाँ पर रोल नंबर लिखना है। जो लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी के एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है, अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी के नहीं है तो कुछ नहीं भरना है, बस यहाँ पर name of last college attendant लिख दो, उससे ज्यादा कुछ नहीं भरना है। अब यहाँ पर देखिए सभी वीडियोस में जो मैं आप लोगों को चिल्ला चिल्ला के कहता हूँ कि 200 वाला क्राइटेरिया, DU B.Ed में 200 वाला क्राइटेरिया, और हमेशा मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, DU B.Ed 2021 वाला प्लेलिस्ट देखोगे तो उसमें इन सारी बातों को मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है। अब देखो यहाँ जैसे ही मैं प्रोग्राम सेलेक्ट करूंगा वो मेरे को बोलेगा कि so and so criteria fulfil हो रहा है कि नहीं। यहाँ मैंने देखिए बीएड सेलेक्ट किया, चूज एडमिशन क्राइटेरिया, बीएड में सिर्फ एंट्रेंस बेसिस पर होता है। अब देखो यहाँ पर मेरे को क्या बोलता है कि बैचलर्स डिग्री और masters degree, social science, humanities, commerce और any other qualification equivalent to there to, ये मेरे को सेलेक्ट करना है। या फिर आप बीटेक के हैं तो 55% वाला जो ये क्राइटेरिया है, बीटेक में 55% होना चाहिए, ये सेलेक्ट करना है। आप देखेंगे पीजी का कोई भी और फॉर्म भरोगे तो आपको नीचे ये वाला नहीं आएगा, पेडागॉजी वाला क्राइटेरिया। ठीक है, मैंने पहले एग्जामिनेशन सेंटर चूज कर लेता हूं मैं, मान लो दिल्ली एनसीआर, ठीक है, सेलेक्ट एनसी, दूसरा मान लो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ चेन्नई, और तीसरा मान लो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ देहरादून। अब यहाँ पर पॉइंट आप समझो, वो जो मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि D U B Ed 2021 वाला प्लेलिस्ट देखिए, उसमें सब कुछ मैंने डिटेल में समझाया है। वो जो वहां पर मैंने फिल करवाया ना, ये बहुत काउंट करेगा। यहाँ पर देखो ये बात बोल रहा है कि preference of school teaching subject, please refer table one on page number eight of B Ed prospectus 2021। यही सेम चीज Delhi Bytes के Telegram ग्रुप में भी डाला गया है और इसको क्या कहते हैं, मैंने वीडियोस में समझाया। आप D U B Ed 2021 वाला प्लेलिस्ट चेक करो। अब देखो यहाँ पर जैसे ही मैं पेडागॉजी सेलेक्ट करूंगा, वो आगे मेरे को टीचिंग सब्जेक्ट बोलेगा क्या लेना है, तो कोई सिर्फ एक मैं टीचिंग सब्जेक्ट ले सकता हूँ। अब यहाँ पर भी मैं बायोलॉजी सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर देखो क्राइटेरिया ऊपर दे रखा है कि eligibility for choosing subject, the candidate will have to choose only one subject within a subject category with he she must have studied in bachelor's degree or master's degree for at least 200 marks and on obtain 50% marks in the subject. यही दिल्ली यूनिवर्सिटी का अलग से क्राइटेरिया है। और अच्छी बात यह है कि इस बार से इन्होंने लोगों ने लिख दिया है यहाँ पर कि only post graduate students can choose subject psychology, commerce and sociology. वो चूज नहीं कर सकते हैं। यूजुअली ये लोग मेंशन नहीं करते हैं यहाँ पर, लेकिन चलो इस बार मेंशन कर दिया। तो मान लो मेरे को सोशल साइंस भरना है, अब यहाँ पर मैं पेडागॉजी उसी हिसाब से सेलेक्ट करूंगा, हिस्ट्री। तो सिर्फ जिस सब्जेक्ट को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ उसी का मैं टीचर भविष्य में बनूंगा। अगर स्पेसिफिक डोमेन में मैं जाता हूँ टीचिंग को लेकर तो वो एक अलग मैटर है। I agree, yes. तो आप अपने हिसाब से यहाँ पेडागॉजी सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, जो कि मैंने अपने प्लेलिस्ट में हर जगह समझा रखा है, वो एग्जैक्टली सेम चीज यहाँ पर भरना है। सेव एप्लीकेशन, यहाँ कह रहा है कि मेरे को फिल करना होगा last examination roll number. Since मैंने ऊपर कहीं भर रखा होगा कि मैं university last attended Delhi university मैंने भर रखा है, इसको मैं चेंज कर देता हूँ सो that मेरे से ना पूछे, ठीक है। आसाम यूनिवर्सिटी मेरा फॉर्म फिल हो रहा है डायरेक्ट, ये सब मैं डमी फिल कर रहा हूँ। Save application, okay, save application, okay. तो सेव एप्लीकेशन के बाद मुझे ये नेक्स्ट पेज पर लाया है। यहाँ पर देखिए जो चार कॉलेजेस है उनका प्रायोरिटी कह रहा है डाल दो। तो मान लो मैं महर्षि वाल्मीकि को वन पर रख लेता हूँ, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन को टू पर रख लेता हूँ। ध्यान रहे जिनको हॉस्टल लेना है, हॉस्टल केवल और केवल सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन में है, बाकी के तीनों जगह हॉस्टल नहीं है। एमवीसीओई में हॉस्टल नहीं है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन में हॉस्टल है, वो भी बेडिंग वाला हॉस्टल है, ठीक है, बोर्डिंग टाइप का हॉस्टल है, कंप्लीट रूम नहीं मिलता है। फिर श्याम प्रसाद मुखर्जिया को थर्ड पर और ये फोर्थ पर। यूजुअली ये मेरे फॉर्म में आना नहीं चाहिए। ओ my God, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि आपको याद होगा मैंने बोला था कि Delhi Bytes वुमेन एजुकेशन को बहुत प्रमोट करता है, तो शुरुआत में मैंने जेंडर में फीमेल सेलेक्ट कर रखा है, इसलिए ऑप्शन थ्री फोर शो कर रहा है। हो सकता है मेल्स को ये शो ना करे, ठीक है। इसको मैं सबमिट करूंगा तो कह रहा है कि I have checked all the entries, I declare that the entries are correct, I am responsible for the entries filled in the form, I confirm the above, submit. अब ये मेरे को नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। अब देखो ये प्रीव्यू करा रहा है, जो कुछ भी मैंने फिल किया है सारी बातें यहाँ पर मेंशन है, सब कुछ एक एक चीज जो मैंने फिल किया था सारा चीज यहाँ पर है। क्लिक टू मॉडिफाई एप्लीकेशन, कुछ आपको दिक्कत हो, पे फी या माई होम, मैं पे फी करता हूँ, ठीक है। सेवन फिफ्टी रुपीज फॉर्म है, देखिए रेफरेंस नंबर मेरा जनरेट हो गया, एक तरह से फॉर्म नंबर जनरेट हो गया। पेमेंट गेटवे पर मैं जाऊंगा, अब यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा net banking, debit card, credit card, जो आपको लगे। मेरे को लगता है कि मेरे को नेट बैंकिंग से फिल करना है तो मैं नेट बैंकिंग आईसीआईसीआई बैंक डालूंगा या अदर बैंक जो मेरे को अच्छा लगे, ठीक है, वो डालूंगा। इसको मैं फिल कर देता हूँ। यहाँ पर मैं अदर बैंक में सेलेक्ट कर ले रहा हूँ State Bank of India, pay now. अब यहाँ पर देखो पेमेंट के मेरे को पेज पर ला दिया। जैसे ही मैं लॉगिन करूंगा, पेमेंट करूंगा, ओके हो जाएगा, फॉर्म फिल हो जाएगा। यहाँ पर मैं एक चीज ऐड करूंगा, कोई भी Delhi Bytes का पेड मेंबर अगर फॉर्म फिल कर रहा है, उसको फॉर्म के पेमेंट में कोई इशू हो रहा है, वो खुद से पेमेंट नहीं कर पा रहा है और उसने अपने फॉर्म के बेसिक डिटेल्स भर दिए हैं, जैसे कि अपना नाम, एड्रेस, फोटोज वगैरह सब कुछ अपलोड कर दिया है और आपको लगता है कि सिर्फ आपका पेमेंट पेंडिंग रह गया है, तो आप उसका पेमेंट क्या करना, मेरी हैंडलर को पेमेंट कर देना, वो आपका फॉर्म यहाँ से लॉगिन करके पेमेंट करके ओके कर देंगी, जो कि आपके पोर्टल पर आपको मेल पर आपके नंबर पर मैसेज आ जाएगा, उसको आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। बाकी का जो Delhi Bytes के पेड मेंबर हैं वो पेमेंट वगैरह को लेकर मैं जानता हूँ ट्रस्ट करते हैं, तो इसमें इतना कुछ बताने की जरूरत नहीं है कि आपका पेमेंट सेफ है अगर आप Delhi Bytes से सेम फॉर्म फिल करवाते हैं तो। और बेसिक डिटेल्स आप अपना खुद भरेंगे, फोटो अपलोड करना, नाम वगैरह जो कुछ भी है। ओके, तो आपका ये फॉर्म फिल हो गया है। यहाँ पर आप देखोगे मैंने एक फॉर्म फिल किया तो टोटल वन आ रहा है, एक और फिल कर दूंगा तो टू हो जाएगा। फाइनल फी का मैंने पेमेंट नहीं कर रखा, ऑफकोर्स आपको पता है क्यों नहीं कर रखा, तो कर दूंगा वन तो यहाँ पर भी वन आ जाएगा सबमिटेड, जैसे ही मैं फी पेमेंट कर दूंगा। अगर मान लो मुझे दो फॉर्म भरने हैं तो यहाँ पर मैं अप्लाई करूंगा, फिर से देखो वो सारे जो बेसिक डिटेल्स थे वो सेम फील्ड हैं, और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक नया कोर्स सेलेक्ट कर लूंगा, सेलेक्ट अ प्रोग्राम। मान लो मुझे स्पेशल एजुकेशन का फॉर्म अलग से भरना है तो मैंने यहाँ मेंटल रिटार्डेशन वाला सेलेक्ट कर लिया, एंट्रेंस बेस्ड, सेम चीज देखो, सेम सारी चीजें, सेम वो पेडागॉजी सब्जेक्ट का क्राइटेरिया यहाँ पर भी दे रहा है। तो यहाँ पर ये है कि जो भी आपको पता होगा कि मेंटल रिटार्डेशन स्पेशल एजुकेशन का है, मेंटल या फिर विजुअल इम्पेयरमेंट का है, इनके फॉर्म तीनों के अलग फिल होते हैं। तो जैसे जैसे आप ऐड करते जाओगे वैसे वैसे चीजें वहां पर फिल होते जाएंगी। अब वापस मैं my home पर आ जाता हूँ, I just get back to my home. Okay, तो वापस मैं my home पर आ गया हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे अप्लाई करेंगे तो वन टू थ्री फोर जितने कोर्सेज का आप फॉर्म फिल करना चाहो फिल कर सकते हो। सबका एग्जाम डेट अलग पड़ेगा, उसको लेकर आपको परेशान नहीं होना। बाकी के इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। आप ब्रोशर डाउनलोड करना चाहते हो वो सब मिल जाएगा, और Delhi Bytes के Telegram ग्रुप में भी आपको ये सारी चीजें मिल। ओके, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Telegram ग्रुप का भी लिंक दिया हुआ है, या फिर आप Telegram पे ये सर्च कर लो Delhi Bytes एजुकेशन, इस Telegram ग्रुप में आप जाके जुड़ सकते हैं। सभी बीएड से रिलेटेड अपडेट, बीएड के बाद सीटेट से related update, UP TET, Bihar TET, HTET, इन सभी के अपडेट्स आपको Delhi Bytes एजुकेशन के Telegram ग्रुप में मिल जाएंगे।
DU B.Ed 2021 का जो ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस है, फाइनल एलिजिबिलिटी के बीएड के जो यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस हैं, वो सब चीज हमारे Telegram ग्रुप में मिल गया है। ध्यान रहे, वीडियो के फॉर्मेट में हम लोग सभी चीज अपडेट नहीं करते हैं, तो आपको Telegram ग्रुप में Delhi Bytes के मिल जाएगा, आप जाके जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और जो लोग Instagram पर हैं वो Delhi Bytes के Instagram पर भी जुड़ सकते हैं। मेरी हैंडलर रेगुलर यहाँ पर करंट अफेयर के क्वेश्चन, क्विजेज, हिस्ट्री के क्विजेज, जो भी फॉर्म फिलिंग से, टीचर एजुकेशन से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं, फॉर्म फिलिंग के डेट्स हैं, करंट अफेयर के जो इश्यूज हैं, क्वेरीज हैं, इन सारी चीजों को वो Delhi Bytes के Instagram पर भी सॉल्व करने की कोशिश कर रही हैं। आप इस Instagram पर जाकर सभी चीजों में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और कल को आपका DU B.Ed में एडमिशन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं होता है और आप कहीं और से भी बीएड करते हैं तब भी आप चैनल के प्लेलिस्ट में आ सकते हैं। वहां पर एक टीचर एजुकेशन वाला प्लेलिस्ट होगा, उसमें आपको बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे जिसमें educational psychology, contemporary education in India, इन तमाम टॉपिक्स के मेरे वीडियो लेक्चर आते हैं जिसको मैंने कवर कर रखा है, जो कि बहुत ल्यूसिड और सिंप्लीफाइड वे में मैंने समझाया है, जो आने वाले वक्त में आप कहीं से भी बीएड करेंगे आपको बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि C TET, KVS, UP TET, इन सभी एग्जाम्स में ये सारे क्वेश्चंस इन टॉपिक से आते हैं। मैंने वीडियो लेक्चर्स को बहुत डिटेल में समझा रखा है। ओके, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Telegram ग्रुप का लिंक दिया हुआ है नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अपडेट के लिए और यूनिवर्सिटी एडमिशन से रिलेटेड सभी न्यूज एंड अपडेट्स के लिए आप Delhi Bytes के Telegram ग्रुप में जुड़ सकते हैं एंड ऑफकोर्स Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। This will be all for this lecture. Subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and have a nice day.